Virat Kohli ने 5 मैचों की T20 series में मेजबान न्यूजीलैंड को का तो सफाया कर दिया, मगर इसके बाद 3 मैचों की वनडे सीरीज में न्यूजीलैंड ने भारत का सफाया किया। टेस्ट सीरीज में भी भारत की शुरुआत बेहद निराशाजनक रही और पहला टेस्ट मैच 10 विकेट से गंवा दिया गया। दोनों पारियों में भारत का शीघ्र क्रम पूरी तरह से फ्लॉप रहा। कीवी गेंदबाजों ने भारतीय शीघ्र क्रम को पूरी तरह से ध्वस्त कर दिया। सलामी बल्लेबाज prithvi shaw, Virat Kohli, Cheteshwar Pujara, अजिंक्य रहाणे, हनुमा विहारी और rishabh pant कोई भी क्रीज पर टिक नहीं पाया, लेकिन एकमात्र mayank agarwal ही पहले मैच में अर्धशतक लगा पाए। prithvi shaw से अभी सभी को बहुत ज़्यादा उम्मीदें थी, जिन्हें शुभमन गिल से ऊपर तवज्जो देकर mayank agarwal के साथ ओपनिंग के लिए उतारा गया था, मगर वो दोनों पारियों को मिलाकर कुल 30 रन ही बना सके। पहली पारी में 16 और दूसरी में उन्होंने 14 रन बनाए, मगर इस पारी के बावजूद कप्तान कोहली उन्हें दूसरे मैच में मौका देना चाहते हैं, जबकि क्राइस्ट चर्च में न्यूजीलैंड ए के खिलाफ नाबाद 204 रन बनाने वाले गिल को अभी भी अपनी बारी आने का इंतजार करना पड़ेगा। तो क्या कह सकते हैं कि virat kohli ने prithvi shaw का बचाव किया है? Next9 sports से लता की रिपोर्ट।